हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके साथ नम्रता। बॉलीवुड एक्ट्रेस Kangana Ranaut, जो कि हमेशा ही अपने बयानों को लेकर सुर्खियों में आ जाती हैं, वो एक बार फिर से खबरों में आ गई हैं। इस बार कंगना के निशाने पर आई हैं Ips Officer D roopa. हाल ही में Ips Officer D roopa ने ट्विटर पर कुछ ऐसा कह दिया जिसके बाद न सिर्फ लोगों ने उनकी आलोचना की बल्कि कंगना ने भी उन पर निशाना साधते हुए उन्हें Suspend करने की बात कह डाली। दरअसल ट्विटर पर डी रूपा और ट्रू इंडोलॉजी के बीच पटाखों पर लगे प्रतिबंध को लेकर बहस हो रही थी। कुछ देर बाद ट्विटर ने ट्रू इंडोलॉजी के अकाउंट को Suspend कर दिया। ये पेज हिंदू संस्कृति के बारे में जानकारियां साझा करता था, लेकिन रूपा ने इस पेज पर लोगों को भ्रमित करने का आरोप लगाया। रूपा ने ट्वीट किया, काल्पनिक उत्पीड़न पर पीड़ित की तरह रोते बिना किसी नाम या चेहरे के गाली गलौज करना काम है। चोरी ऊपर से सीना जोरी। वाह, फैक्ट्स के साथ बातें रखने वाले कई लोगों को तुम्हारे फॉलोअर्स ट्रोल करते हैं, अब तुम्हारा समय खत्म हुआ। ट्रू इंडोलॉजी का ट्विटर अकाउंट Suspend होने के बाद लोग डी रूपा पर भड़क गए। कुछ यूजर्स ने आरोप लगाया कि रूपा ने अपनी पावर का गलत इस्तेमाल किया है। वहीं बाद में इस पूरे विवाद में Kangana Ranaut भी कूद गई। उन्होंने आईपीएस डी रूपा पर निशाना साधते हुए लिखा, आरक्षण के दुष्परिणाम, जब अयोग्य को पावर मिल जाती है तो वो जख्मों को नहीं भरते, वो सिर्फ चोट पहुंचाते हैं। मुझे उनके निजी जीवन के बारे में कुछ भी पता नहीं है, लेकिन मैं गारंटी देती हूं कि उनकी हताशा उनकी अक्षमता से उपजी है। वहीं कंगना ने यह भी कहा कि डी रूपा युवाओं को डराती और धमकाती हैं। उन्होंने एक और ट्वीट में लिखा कि रूपा को Suspend किया जाना चाहिए और ऐसे अधिकारी पुलिस में होना शर्म की बात है। यूं तो कंगना कई बार अलग अलग बातों का विरोध कर चुकी हैं, लेकिन कभी-कभी उनका विरोध करने का तरीका फैंस को हैरान कर देता है। और इस बार कंगना ने आईपीएस डी रूपा पर निशाना साधते हुए आरक्षण वाली बात बोलकर खुद को भी ट्रोल करवा लिया है। एक यूजर ने लिखा, Urmila is a soft porn star, Swara is a B grade actress, Uddhav is a product of nepotism, Rupa is a product of reservation, and what are you Kangana? Kangana needs a bed in Agra mental hospital with Arnab in the same ward. बताते चले, कंगना बीते कई दिनों से विवादित बयान दे रही हैं, जिनकी वजह से वो लोगों के निशाने पर आ रही हैं। और अब उन्होंने Ips Officer D roopa से भिड़कर उन पर आरक्षण वाली बात बोलकर अपने लिए प्रॉब्लम खड़ी कर ली है। वैसे कंगना के इन ट्वीट्स पर आपकी क्या राय है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा।